अभिषेक के एविक्शन को लेकर जहां एक तरफ बवाल मचा हुआ है, वहीं दूसरी तरफ हम आपको बता दें कि अभिषेक के एविक्शन को लेकर खबर ये आ रही है कि अभिषेक फिलहाल Secret Room में है। जी हां, आपने सही सुना, अभिषेक को एलिमिनेट करके Secret Room में रखा गया है, यानी कि WKV के बाद अभिषेक की वापसी हो सकती है। अभिषेक को Secret Room में इसीलिए रखा गया है कि वो देख सके कि उसके पीछे से कौन उसका दोस्त है और कौन नहीं। यहाँ लगातार देखने को मिला था कि शुरुआत में अभिषेक विक्की के साथ भी अपनी दोस्तियां निभा रहा था और उसके साथ मुनावर और आयशा के साथ भी, लेकिन अगर देखा जाए तो यहाँ पर मुनावर और आयशा दोनों ही उसे धोखा दे रहे थे। यानी कि कहा जाए तो मुनावर जब ज़रूरत थी अभिषेक को तब उसके साथ खड़ा नज़र नहीं आया है। तो अब यहाँ पर एक चीज़ जो लगातार सामने आ रही है उसके हिसाब से अभिषेक को Secret Room में डाल दिया गया है। जिस तरीके से अभिषेक ने शो में कंटेंट दिया है उसके बाद मेकर्स उसे एविक्ट करना अफोर्ड नहीं कर सकते। और जहां तक बात है अभिषेक के एलिमिनेशन की, तो सलमान वो क्लिप्स देखकर फैसला लेंगे कि यहां पर वाकई में अभिषेक ने अग्रेशन दिखाया था या नहीं। अभिषेक लगातार ये बात बोलता आया है कि यहाँ पर उसे ईशा और अब समर्थ ने पोक किया था और उसी के बाद वो हाथ उठाने को मजबूर हुआ था। हम सबने भी देखा कि किस तरीके से समर्थ ने अभिषेक के मुंह में टिश्यू डाला था और उसी के बाद उसका ये रिएक्शन आया था। तो यहाँ अगर समर्थ इस तरह की और इस लेवल पर जाकर पोकिंग नहीं करता तो शायद अभिषेक बाहर भी नहीं जाता। तो हम आपको बता दें कि यहाँ पर अब साफ है कि अभिषेक को शायद Secret Room में रखा गया है और अब सलमान खान इस बात पर फैसला लेंगे कि क्या अभिषेक को बाहर लाया जाए या नहीं। यानी कि हो सकता है कि WKV के समय या फिर उसके बाद ही अब अभिषेक की शो में वापसी हो जाए। आप इस बारे में क्या कहेंगे, कमेंट में अपनी राय लिखकर ज़रूर बताएं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।